नमस्कार मित्रो, जैस्रीकृष्णा, जैसराम, हरियोम, आप सभी तर्षकों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रो एक गिलास पानी शे पता करें कि आपके घर में भूत है या नहीं। हम सभी ने भूतों के बारे में जरूर सुना हैं, ऐसे में सभी का कहना होता हैं कि अपने वातावरण को साप एवं स्वक्ष रखना चाहिए, गंदगी नहीं फैलाना चाहिए ताकि शकरात्मक उर्जा बनी रहे, वरना नकरात्मक उर्जा घर में आ जाती हैं। ऐसे में घर में नकरात्मक उर्जा होने शे बहुत नुक्षान होते हैं, और शब कुछ बूरा ही बूरा होता है। अब या कैसा पता करें कि नकरात्मक उर्जा घर में हैं या नहीं, हम आपको बता दें इसके लिए आपको किवल एक गिलास पानी चाहिए, फिर आप पता आंची तरह से हिला करकी मिला लेना है और उसको घर की ऐसी जगाह पर रखना है जहाँ प्र नक्रात्मक ओर्जा का ज़ादा एसास होता है यानी कि जहाँ भूत होने गवराट का एसास होता है उसके बाद यह पनी आगर अगली चुबाता गंदा हो जाते हैं, काला कलर के हो जाते हैं, या इसमें जो वाइट कलर होते हैं, नमक डालने बाद वो अगर पीला हो जाते हैं, काला हो जाते हैं, तो आप समझ जाए कि आपके घर में नकरात्मक उर्जा का वास हैं, और अगर ऐसा ना हो तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके घर में शक्रात्मक उर्ज़ा है नक्रात्मक उर्ज़ा होने पर पानी में कलर चेंज देखने को मिलती और गर में गुंगूल इसका धुब दिखाए घरों में और हन्मान 40 का कम से कम 100 बार पाठ जरूर करा दे तो घर से इस प्रिकार के भूत और नक्रात्मक उर्जा भग जाते हैं और किसी ढोंगी पकंडी बावा के चक्कर में नहीं पड़ना है